मुझे लगता है कि web series डायरेक्शन के लिए एक अलग से कोई इंस्टीट्यूट चलाया जा रहा है, जहां से पढ़कर सब एक जैसी web series बनाते जा रहे हैं। भले इन web series की कहानी अलग हो, लेकिन देखकर लगता है जैसे अलग-अलग कहानियों को लेकर एक web series बनाने वाली मशीन में डाला जाता है और दूसरी तरफ से अलग-अलग कहानियों वाली सेम web series बाहर निकल कर आ रही है, जिनके रंग अलग हो सकते हैं लेकिन टेस्ट एक जैसा ही है। Web series review करेंगे saasbahuaurflamingo। कहानी है एक ऐसे परिवार की जिसकी हेड है सावित्री यानी dimplekapadia। ये परिवार आम परिवारों से अलग है, जहां दो बहुएं, एक बेटी, एक नाजायज बेटे के अंडर में 500 करोड़ टर्नओवर वाला इलीगल बिजनेस चल रहा है, जिससे उनके दोनों असल बेटे अनजान हैं। Web series में इस इलीगल चल रहे साम्राज्य के असल वारिस को चुनने की कहानी को केंद्र में रखकर सारे कैरेक्टर्स और उनसे जुड़े किस्से दिखाने की कोशिश की गई है, जो कुछ मौकों पर कारगर साबित होती है तो कुछ मौकों पर वही भेड़चाल वाली फील देती है जो आजकल हर उस Web series में देखने को मिलता है जिसमें अच्छा खासा पैसा खर्च हुआ है, यानी वही मारकाट, गाली गलौज और सबसे इंपॉर्टेंट सेक्स। पिछले 7-8 सालों में ए ग्रेड की Web series में भी जिस प्रकार से कला के नाम पर ब्लू फिल्म दिखाई जाती रही है, वो इस Web series में भी कंटिन्यू है। तो कुल मिला के कहानी है फीमेल ओरिएंटेड इस साम्राज्य को चलाने के लिए वारिस की खोज। Web series का स्क्रीन प्ले उतार चढ़ाव के साथ देखने को मिलता है। कुछ मौकों पर स्क्रीन प्ले इतना एंगेजिंग लगता है कि आप कहानी से जुड़ जाएंगे, लेकिन फिर कई मौकों पर सीन्स को बेवजह इतना स्ट्रेच करके दिखाया गया है कि आपकी उंगलियां फॉरवर्ड बटन पर चलने लगेंगी, जहां एक बार प्रेस करने से फिल्म 10 सेकंड आगे बढ़ जाती है। मैंने तो कुछ मौकों पर 3-4 बार एक साथ फॉरवर्ड बटन भी दबाया है और 30 सेकंड आगे बढ़ा दिया, जहां मुझे लगा कि इस सीन को देखो या ना देखो फर्क नहीं पड़ता। फिर टेस्ट करने के लिए वापस 40 सेकंड बैक किया और फिर से सीन को देखा तो मुझे खुद पे गर्व हुआ कि वाकई में मेरा डिसीजन सही था और इन 40 सेकंड को देखना फिजूल ही रहा था। अच्छे स्क्रीन प्ले के कुछ एग्जाम्पल्स दिए जा सकते हैं, जैसे कि सावित्री के दोनों बेटों का पहला सीन। इस पहले सीन में वो दोनों अपना सूटकेस पैक कर रहे होते हैं। एक सूटकेस को तरीके से पैक करता है, यानी आयरन किए कपड़ों को सलीके से सूटकेस में रखकर उसे बंद करता है, और दूसरा गंदे कपड़ों को जबरदस्ती सूटकेस में भरकर उसे बड़ी मुश्किल से बंद कर पाता है। किसी के कैरेक्टराइजेशन को दिखाने का ये अच्छा तरीका है, जिसके लिए स्क्रीन प्ले राइटर की तारीफ बनती है। सूटकेस पैक करने के तरीकों से फील होता है कि छोटा वाला बेटा सुलझा हुआ है, उसकी जिंदगी सीधी चल रही है, कोई मेस नहीं है लाइफ में। वहीं बड़ा वाला लड़का अपने जीवन को सीरियसली नहीं ले रहा है, ड्रग्स में डूबा हुआ है और बेढंग तरीके से जीवन को जीता है। इसी प्रकार से जब दोनों भाई घर पहुंचने को होते हैं तो रास्ते में अपने घर के मेंबर को डिस्कस करते हैं।
वहीं इसके पैरेलल एक और सीन चल रहा होता है जहां ये घर के मेंबर्स हवेली में घुसे दुश्मनों से लड़ रहे होते हैं। यानी ये दोनों बेटे फैमिली को लेकर जैसा सोचते हैं, असल में उनकी फैमिली ठीक उसके विपरीत थी। आगे के दृश्य अनेकों उन Hollywood फिल्मों की याद दिलाते हैं जहां पति और पत्नी सीधी सीधी लाइफ बिता रहे होते हैं, इस बात से अनजान कि उसका पति या उसकी पत्नी एक किलर है या स्पाई एजेंट है। इवन सन ऑफ सत्यमूर्ति में भी इसी से मिलता जुलता सीन देखने को मिला था। इसी तरीके से एक सीन में हैवी ड्रग्स लेने के बाद किस तरीके की फीलिंग आती है उसे बड़े अच्छे तरीके से ऑडियंस को दिखाया जाता है। लेस्बियन सेक्स और वल्गैरिटी, इन दोनों के लिए आजकल की Web series में हमेशा एक अलग स्थान रहता है। हमारे यहाँ की लड़कियां या लड़के इतने लेस्बियन या गे भी नहीं हैं जितना ये Web series लोगों के दिमाग में भरते जा रहे हैं। इनके पीछे के मकसद पर बात की जा सकती है, लेकिन फिर आप में से ही बहुत लोग कहेंगे आप review करो, इन चीज़ों में मत पड़ो। लेकिन हम पढ़ेंगे ज़रूर, क्योंकि ये review का एक पार्ट है। बट फिर कभी लेस्बियन ब्रेकअप के दौरान बीजीएम में राजस्थानी फोक सॉन्ग सुनाई देना फील कराता है कि Web series मेकर्स कैसे फोक सॉन्ग, जो देश की संस्कृति का हिस्सा है, उसे विदेशी मानसिकता के साथ जबरदस्ती जोड़कर दिखाने का काम कर रही है। ये स्वीट पॉइजन है जो धीरे-धीरे हमारे दिमाग में फिल्मों के माध्यम से भरा जा रहा है, और एक समय ऐसा आएगा जब ये सब चीजें हमें बहुत आम सी लगने लगेंगी। Web series में कुछ संवाद बहुत अच्छे हैं, जैसे कि दोनों भाई जब घर आ रहे होते हैं तो बड़े वाला लड़का बोलता है कि जब भी ऐसा लगता है कि घर आ गए, घर और दूर हो जाता है। ये एक मीनिंगफुल डायलॉग है क्योंकि ये दोनों भाई घर से दूर रह रहे हैं और इनकी अपनी फैमिली से ज्यादा अंडरस्टैंडिंग भी नहीं रही है। ऐसी सिचुएशन में ये डायलॉग डबल मीनिंग वाला बन पड़ता है। इसी प्रकार से एक डायलॉग है, मेरे पास खोने के लिए माँ का भरोसा है, और रिप्लाई आता है, तेरे पास मैं नहीं हूं खोने को। आप Web series देखेंगे तो शायद इन डायलॉग्स की गहराई को समझ पाएंगे। इसी प्रकार से एक जगह डायलॉग है कि बताओ कि इस तस्वीर में मेरा पसंदीदा घोड़ा कौन सा है, जवाब मिलता है ये वाला। फिर सवाल पूछा जाता है कि ऐसा क्यों, तो जवाब मिलता है क्योंकि वो घोड़ा सबसे पीछे है। जब आप Web series देखेंगे तो सवाल करने वाली और जवाब देने वाले के बीच भी उस घोड़े जैसी सिचुएशन है। एक जगह डायलॉग है कि मुझे लगा बंजारों के घर मिट्टी के होते हैं, जवाब मिलता है बंजारों के घर ही नहीं होते, उनके रास्ते होते हैं। एक्टिंग पर चर्चा करना चाहता हूं, बट सच पूछिए तो जैसा कि मैंने शुरुआत में ही कहा था कि पता नहीं क्यों अब सारी Web series एक से फ्लेवर वाली लगने लगी है। इवन एक्टिंग लेवल भी सबका सेम सा लगने लगा है। जज करने का मन ही नहीं करता क्योंकि हर Web series का कैरेक्टर मुझे एक सा लगने लगा है, स्पेशली जहां मारकाट, एलजीबीटीक्यू, बोल्ड सीन्स फिल्म का हिस्सा हो। हाँ, कॉमेडी Web series या ड्रामा Web series थोड़ी अलग हो जाती है, बट saasbahuaurflamingo जैसी Web series की बाढ़ सी आई हुई है। एज I said की स्टोरी अलग रहती है बट फिर भी फीलिंग सेम सी रहती है, इसलिए एक्टिंग पर ज्ञान देना जबरदस्ती सा लगेगा। हाँ, दीपक डोबरियाल थोड़े अलग जरूर लगे, बाकी सारे एक्टर्स की एक्टिंग ऐसी है जिससे मिलती जुलती एक्टिंग पहले कई Web series में दूसरे एक्टर्स ऑलरेडी कर चुके हैं। कहानी की बात करें तो देखिए, मुझे तो नहीं पता कि राजस्थान के कौन से इलाके में इस तरह से महिलाओं का ग्रुप दुनिया का सबसे डिमांडेबल ड्रग्स बनाता है। I mean film में दिखाया है तो रियलिटी से कहीं ना कहीं तो कनेक्शन होना चाहिए ना।
एनीवेज, बीजीएम कुछ मौकों पर अच्छा है, लाइटिंग, सिनेमेटोग्राफी, कैमरा वर्क सब एकदम वैसा ही है जैसे कि इस ग्रेड की Web series में होता है, कुछ भी अलग नहीं है। बाकी अलग कुछ बात करने के लिए है नहीं इस Web series में। मेरी तरफ से two and a half stars. Have a nice day.